हलो फ्रेंट आज किस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि computer science engineering का क्या scope है अभी इस present time में और future में क्या scope रहेगा इसका और दोस्ते अपने diploma कर रहे हैं या आप diploma कर चुके हैं अभी टेक computer science से कर रहे हैं या कर चुके हैं तो इस वीडियो को आप जरूर देखेगा और अपने दो job के opportunity क्या है मतलब आप कर चुकते हो तो आपको करने कवा तुरंट campus placement होगा या नहीं होगा यदि आप कहीं भी किसी company में जाते हो तो आपको job मिलेगी या नहीं मिलेगी या फिर दोस्त आपको job मिलेगी तो किन locations पर और कहां पर कैसे मिलेगी और आप खुद के थुरू क्य present time में तो आपको भी पता है कि जो भी काम हो रहा है इस present situation में present time में जितने फर government के portal है वो सब online हो चुके है जो भी company में काम हो रहा हो सब कुछ online data ही submit करता है यनि कि आप समझ सकते हो कि हर एक काम computerized हो चुका है लेकिन यहां पर आप एक engineer हो चाए diploma हो चाए degree हो तो आपको क्य आती है coding आती है coding आना ही चाहिए और दोस्ति यहां पर AI आपको सिखाया जाता है AI की कुछ basic सिखाया जाता है और इस time आपको भी पता है कि AI इस time boom कर रहा है हर एक field में हर एक जगा AI का use होना ही होना है चाहिए कोई आप application उठा लो तो वहां पर AI के कुछ नो कुछ implementation यानि की user रहता ही रहता है यदि आप समय के साथ अपडेट नहीं हुए हो समय के साथ अपडेट अपने आपको नहीं करोगे तो दोस्त यहां पर आप को जाब नहीं मिलेगी सिंपल सी बात है computer science को जो भी engineers हैं निकल रहे हैं और उनके पास कोई skill नहीं है केवाल certificate है और वो केवाल theoretically पढ़कर निकल रहे हैं तो उनको जवाब नहीं मिले क्यों कि कोई भी company freezer को रखेगी तभी जब उसके पास basically कम से कम थोड़ी बहुत skill हो उसको काम आता हो तो दोस्त इसके लिए आपको ज्यादा डरने और घबरानी जूरत नहीं है बस आपको च्छे महीने का practice करना है implementation सिखा जाता है क्योंकि आपके पास degree है अब आप यहाँ पर 6 महीने का course कर सकते हैं बाके वैसे तो आप मैं आपको recommend करूंगा कि पढ़ाई करते हुए ही आप यहाँ पर practically आप चीजों को implementation उनका सीखिए जैसे कि आपको language सिखाई जाती है या सीखाई जाता है तो यहाँ प पर आपका यहाँ पर interview schedule तो हो जाएगा क्योंकि आप already computer science engineering background से हो ठीक है ना क्योंकि आप already computer science engineering background से हो तो आपका interview schedule तो जाएगा but interview आप निकाल नहीं पाऊगे तो इसलिए practical implementation यहाँ आप सीखते हो कि industry में कैसे काम करता है यहाँ पर सब कुछ तो दोस्ते यहाँ पर आप बह पाओगे जब आप practical चीजों को सीख जाओगे particular किसी भी location में जाकर तो यहाँ पर आप college करते हो तो बहुत अच्छी वात है नहीं सीखते हो तो फिर आपको 6 महीने का time निकाल कर आपको कहीं जाना चाहिए practical चीजों को सीखना चाहिए तो इसकोप की बात करें तो present में भी अ science background से हैं और दोस्ता आपको पास experience है तो आपको जाब ना मिले एक 101 परसंट जाब मिलेगा और अच्छी साल और दोस्त अच्छा खासा package के साथ मिलेगा 5-6 लाग कप package साल का मिलेगा उसके बाद 2-3 साल experience के बाद आपको 10-12 लाग कप package भी देखने को मिल जाएगा अच्छा आपक्षाद